Short note किस तरीके से आप लोगों को बनाना चाहिए, बहुत सारे स्टूडेंट इस चीज़ के लिए कंफ्यूज रहते हैं और यही चीज़ मैं आप लोगों को इस शॉर्ट के थ्रू बताने वाली हूँ। सबसे पहली चीज़ है कि जब भी आप लोग शॉर्ट नोट्स बनाते, कभी भी आप लोगों को पर्चियाँ नहीं बनानी है, ठीक है। आप लोगों को कुछ वहाँ पे इस तरीके का लर्निंग फेज नहीं रखना है कि जैसे किसी ने भी आप लोगों को फाइल दी और उसको कंप्रेस करके आप लिख दो, वो कोई नोट्स नहीं होता है। नोट्स का मतलब होता है कि आप लोगों ने की पॉइंट्स, की वर्ड्स और ट्रिक्स को वहाँ पे नोट डाउन किया है, ताकि एक जैसे ही आप लोगों ने उसका झलक देखा पूरे टॉपिक आपके रिकॉल हो जाते हैं। मतलब अगर टीचिंग एप्टीट्यूड की बात करूँ तो टीचिंग एप्टीट्यूड के लिए आप लोगों को पचास पेजेस की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अच्छे से टीचिंग एप्टीट्यूड बनाएंगे तो मुश्किल से तीन चार पेजेस पे कंप्लीट यूनिट को आप ऐड कर सकते हैं। सो I hope आप इसी अप्रोच के साथ अपने नोट्स बनाएंगे और इस बात का ध्यान रखेंगे। सो वीडियो अगर पसंद आई है तो इसको लाइक शेयर करिए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। Bye bye, take care.